नमस्ते विद्यार्थी मित्रों, आज हम कक्षा 5 विषय पर्यावरण, जिसमें चैप्टर नंबर 5 भोलु की अजायब दुनिया, जिसकी शुरुआत करेंगे। इस पूरे चैप्टर में हम हमारे आसपास रहे हुए प्राणी जो अलग-अलग प्रकार के होते हैं, अलग-अलग जगह पे रहते हैं, उस प्रकार से उनका विभाजन करेंगे। इस चैप्टर में हम उसी के बारे में जानकारी प्राप्त करने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। मित्रों, यहाँ भोलू है। भोलू आज तालाब की ओर घूमने निकला है। आइए हम भी भोलू के साथ घूमें और नई नई बातें जानें। भोलू, अरे वाह, कैसी सुंदर मछली है। और मिंटू मछली, तुम मेरे पास खेलने के लिए आओ ना। मछली, ना ना, मैं वहाँ नहीं आऊँगी, तुम यहाँ मेरे पास पानी में अंदर खेलने आओ। मैं भोलू, मैं तो पानी में अंदर नहीं आ सकता। मछली, मैं पानी के बाहर नहीं आ सकती। भोलू कहता है क्यों? मछली कहती है मैं जमीन पर श्वास नहीं ले सकती। भोलू, मैं पानी में श्वास नहीं ले सकता। मछली, भोलू, प्रत्येक की रहने की निश्चित जगह होती है। इसमें हमने, हम इतना तो जानते ही है कि मछली पानी में रहती है, अगर उसको बाहर निकालोगे तो क्या हो जाएगी, मर जाएगी। और अगर हम पानी के अंदर गए तो मर जाएंगे। यानी इसमें मछली ने जो कहा है उस हिसाब से कि हर एक व्यक्ति के रहने के लिए अलग-अलग जगह होती है और वो वहीं पे जीवित रहता है। यहाँ हमें जिंदा रहने के लिए क्या जरूरी है, श्वसन क्रिया जरूरी है। यानी अगर हम सांस नहीं ले पाएंगे तो हम जिंदा भी नहीं रह पाएंगे। जैसे मछली पानी के अंदर जीवित रहती है, पन-, पानी के बाहर नहीं। यहाँ पे पानी में रहने वाले जीवों के नाम लिखने हैं। पहला हमें लिख दिया है मछली, अब बाकी के खानों में हमें लिखना है तो लिख दीजिए ऑक्टोपस, शार्क, डॉल्फिन मछली, बगुला, ज-, जल बिलाड़ी, मगर, कछुआ, ऑक्टोपस, अ, जो पानी में रहता है वो सांप, बत्तख, हंस, ये सब कुछ क्या है, ये ऐसे जीव है जो पानी के अंदर जीवित रहते हैं। फिर है भोलू आगे बढ़ा। भोलू कहता है अरे चीची गिलहरी कैसी हो, आनंद में तुम मेरे साथ खेलने आओगी? गिलहरी, हाँ अवश्य आऊंगी। भोलू, क्या तुम पेड़ पर पेड़ पर से नीचे उतरकर जमीन पर रह सकती हो? गिलहरी कहती हाँ क्यों नहीं, मैं जमीन पर रह सकती हूँ, पेड़ पर मैं घोंसला बनाती हूँ।
भोलू, अरे वाह, तुम तो बहुत अच्छी हो। देखो मिंटू मछली कहती है कि वहाँ तो केवल पानी में रहती है। गिलहरी कहती है मछली की बात सही है, उसका घर पानी में है, इसलिए वह पानी में रहती है। भोलू, तो क्या तुम पानी में नहीं रह सकती? गिलहरी कहती, ना भोलू, मैं पानी में नहीं रह सकती। हम जमीन पर रहने रहते हैं, हम पानी के अंदर श्वास नहीं ले सकते, जिससे हम पानी में नहीं रह सकते। यानी गिलहरी कहती है कि हम जमीन के जीव है, इसलिए हम जमीन पर रहते हैं, हम पानी के अंदर नहीं रह सकते। अब यहाँ पे चीची गिलहरी जैसे अन्य कौन से प्राणी है जो जमीन पर रहते हैं, उनके नाम लिखने हैं। पहला लिख दिया है गिलहरी, और जमीन पर और कौन कौन से प्राणी रहते हैं? तो कोई कुत्ता हो गया, गाय, बकरी, सिंह, घोड़ा, बिल्ली, भैंस, ऊंट, बाघ, मनुष्य, ये सारे जीव कहाँ पे रहते हैं? जमीन पे। तो यहाँ पे हम उनके नाम लिखने हैं। उसके बाद है भोलू आगे की ओर चला, वहां रास्ते में उसे डगमग कछुआ मिला। भोलू, अरे डगमग कहाँ जाते हो? भोलू कहता, कछुआ कहता, भोलू यहाँ बहुत गर्मी है, मैं तालाब में जाकर पानी में आराम करूँगा, मुझे गर्मी से छुटकारा मिलेगा। तो भोलू कहता, तुम तो जमीन पर चलते हो, तो फिर पानी में कैसे रह सकते हो? तो कछुआ कहता, क्यों मैं पानी में नहीं रह सकता? वह भोलू, वह चीची कहती है कि हम जमीन पर रहने वाले पानी में नहीं रह सकते। तो कछुआ कहता है, चीची की बात सही है, फिर भी जमीन पर रहने वाले प्राणियों में मुझ जैसे भी जो जमीन पर, जमीन और पानी दोनों में रह सकते हैं। भोलू, अरे यह तो अत्यंत आश्चर्यजनक बात है। यानी भोलू कहता है कि ऐसा कौन, ऐसी बात कैसे हो सकती है? तो वो थोड़ा आश्चर्यजनक होके पूछता है कछुए से, और कछुआ भी उसे बोलकर फिर कछुआ अपनी जगह पे चला जाता है, यानी कि वो पानी के अंदर चला जाता है। तो अब यहाँ पे हमें आसपास भी कछुआ जैसे अनेक प्राणी है जो पानी और जमीन दोनों जगह पे रहते हो, तो उनकी हमें यहाँ पे नाम लिखने हैं। पहला कछुआ था, फिर मगर आपने देखा हो तो मगर कहाँ पे रह, मगरमच्छ यानी मगरमच्छ कहाँ पे रहता है? पानी में भी रहता है और पानी के बाहर भी रहता है। फिर है करचला, फिर पेंगुइन, हंस, आ, फिर मेढक, जलकुकड़ी, बतख, सांप, गेंडा, केकड़ा, हिप्पोपोटेमस, ये सारी जो जीव है वो उभयजीवी भी हम कह सकते हैं, यानी उस जीवों को उभयजीवी कह सकते हैं हम। जो जीव जमीन और पानी दोनों में रहते हैं उन जीवों को कहा जाता है उभयजीवी। उभयजीवी में हमने कौन कौन से देखे? कछुआ के बाद मेढक, जलकुकड़ी, बतख, सांप, गेंडा, केकड़ा, मगरमच्छ, हिप्पोपोटेमस, फिर हंस, बगुला, ये सारे ऐसे जीव हैं जो पानी में भी रह सकते हैं और जो ज़मीन है उस पर भी रह सकते हैं। फिर भोलू आगे बढ़ा। भोलू विचार करता हुआ आगे चला। वह रास्ते में उसे किट्टू कबूतर मिला। कबूतर, भोलू कैसे हो, मजे में, कहाँ चले? भोलू कहता है, कहाँ क्या कहूँ किंटू किटू, मैं तो अत्यंत असमंजस में हूँ। कबूतर, तुझे कैसा असमंजस? भोलू, अरे देखो, वह मछली कहती है कि वो पानी में रहती है, गिलहरी कहती है वह जमीन पर रहती है, तो रह सकती है पानी में नहीं। डगमग कछुआ तो पानी और जमीन दोनों जगह पर रह सकता है। कबूतर बोला, भोलू उसमें कोई दुविधा नहीं है, कोई जमीन पर चलता है, कोई आकाश में उड़ता है, तो कोई चलना और तैरना दोनों काम कर सकता है। भोलू, तुम कहाँ रहते हो, तुम चलते हो कि तैरते हो? कबूतर कहता है, देखो भाई, ऐसे तो मैं कौवा मैं कुआं, मकान या दीवार की गुफा गुहा में घोंसला बनाकर रहता हूँ। मैं तो आकाश में उड़ना उड़ने वाला हूँ, केवल दाना चुगने के लिए ही जमीन पर आता हूँ। यानी इतने ऐसे भी बहुत सारे जीव हैं जो जमीन पे सिर्फ दाना चुगने के लिए, पानी पीने के लिए ही आते हैं, बाकी के समय वो आकाश में उड़ते हैं। यानी कि हमारे जितने भी नभचर प्राणी हम कह सकते हैं वो। अब यहाँ पे नीचे हमें वही लिखना है, हमारे आसपास रहने वाले आकाश में उड़ने वाले कौन कौन से पक्षी है उन्हें नोट कीजिए। यानी कि हमारे आसपास जितने भी ऐसे पक्षी है जो उड़ते हैं, हमें पता है, उनके बारे में नाम लिखना है। पहला यहाँ पे कबूतर लिखा हुआ है, उसके बाद हम लिख सकते हैं कौवा, गोरैया, बुलबुल, तोता, कोयल, काबर, उल्लू, चील, समड़ी, चमगादड़ और गीत। ये सारी चीज़ें ऐसे ऐसे ये सारे प्राणी ऐसे है, सॉरी ये सारे पक्षी ऐसे हैं जो हमारे आकाश में उड़ते हैं, यानी कि आकाश में ही रहते हैं। भोलू आगे बढ़ा। हाथी, भोलू ये भोलू कहाँ जाते हो? भोलू को आवाज़ देके हाथी बोलते हैं, तुम कहाँ जा रहे हो? तो भोलू कहे, हाथी दादा अच्छा हुआ आप मिल गए, मैं तो अत्यंत दुविधा में हूँ। हाथी कहता है, क्यों, क्या हुआ? भोलू कहता है, दादा यह मछली केवल पानी में रहती है, यह गहलरी जमीन पर रहती है और वह कछुआ जमीन और पानी दोनों में रहता है, यह कैसा असमंजस है? हाथी कहता है, इसमें असमंजस है, प्रत्येक क्या असमंजस है, प्रत्येक का अपने अनुकूल निवास होता है। भोलू, अच्छा ऐसा है? हाथी कहता है, हाँ, जो जमीन पर रहता है उसे हम क्या कहते हैं, भूचर। यानी कि जितने प्राणी ऐसे हो जो जमीन पर रहते हो, जमीन पर चलते हो, उनको हम कह सकते हैं भूचर। फिर है जो पानी में रहता है उसे जलचर, यानी कि मछली, फिर तारा मछली हो, जो भी फिर शार्क हो, ये सारी मछलियाँ जो है जो पानी में सिर्फ रहती है उन्हें हम कह सकते हैं जलचर, यानी कि जो जीव पानी में रहता है उसे हम कह सकते हैं जलचर। उससे आ, फिर है जो आकाश में उड़ता है उसे हम कहते हैं नभचर, यानी कि आकाश में उड़ने वाले सारे पक्षियों को हम कह सकते हैं नभचर। और जो जमीन और पानी दोनों में रह सकते हो वैसे जीवों को कहा जाता है उभयजीवी, यानी कि कछुआ हो गया, मगरमच्छ हो गया, ये सारे जो जमीन में भी रहते हैं और पानी में भी रह सकते हैं, इनको कह सकते हैं हम मगर यानी कि उभयजीवी, यानी हम ऐसे प्राणियों को कह सकते हैं उभयजीवी प्राणी के रूप में जानते हैं। भोलू ओ ऐसा है। आगे लिखिए, पशु पक्षी का नाम नोट किया है। निवास के अनुसार किस प्राणी को क्या कहा जाता है उसे नोट कीजिए, यानी कि हमें यहाँ पे कुछ प्राणी और पक्षियों के नाम लिखने हैं जो जहाँ पे रहता हो। पहला खाना है भूचर का, वहाँ पे हम लिख सकते हैं चार खाने हैं तो हम वहाँ पे लिख सकते हैं कुत्ता, हाथी, बिल्ली और गाय। ये सारे ऐसे प्राणी हैं जो सिर्फ कहाँ पे रहते हैं, जमीन पर, यानी कि वो कहाँ पे लिखा जाएगा, भूचर में। फिर जलचर, उसमें हम लिख सकते हैं मछली, शार्क, डॉल्फिन, फिर आ, लिख सकते हैं ऑक्टोपस। ये सारे ऐसे हैं जो जल जल में जीवित रहते हैं, यानी कि उसको हम कह सकते हैं जलचर। फिर नभचर में हम लिख सकते हैं कौवा, कबूतर, गोरैया, आ, फिर लिख सकते हैं तोता। ये ऐसे जीव है जो कहाँ पे रहते हैं, आकाश में, यानी कि वो नभचर में आएंगे। उभयजीवी यानी कि पानी और जमीन दोनों जगह पे रहते हो वैसे, जिसमें हम लिख सकते हैं सांप, मगरमच्छ, कछुआ, कछुआ, फिर लिख सकते हैं बतख। ये ऐसे जीव है जो पानी में भी रहते हैं और जमीन पे भी रहते हैं, तो वो हमारे क्या हो गए, उभयजीवी। ऐसे हमें चार चार सभी जगह पे प्राणियों के नाम लिखने, प्राणी और पक्षी के। अब यहाँ पे हमें नीचे एक पूरा चार्ट दिया गया है जिसमें अलग-अलग प्रकार के प्राणी हैं और उसको जैसे कि भूचर हो तो उसमें लाल रंग, जलचर जो भी है उनमें नीला, नभचर है उसमें लीला यानी कि हरा, और उभयजीवी में पीला रंग भर के हमें यहाँ पे दर्शाना है। तो ये आप रंग भर के दर्शा दीजिएगा।
आगे है भोलू, हाथी दादा अब मुझे अच्छी तरह से समझ में आ गया। हाथी, बेटा भोलू, प्राणियों एवं वनस्पतियों में बहुत सी बातों में विविधता देखने को मिलती है। भोलू, हाँ दादा, बाह्य रूप निवास सभी में कितनी विभिन्नता है, यानी कि हमारे जितने भी प्राणी हैं, पक्षी हैं, उनके देखाव के साथ साथ उनके रहने की निवास स्थानों में भी कितनी सारी विभिन्नता है। हाथी, केवल बाह्य रूप और निवास की दृष्टि से ही नहीं, उपयोग की दृष्टि से भी हमारे अंदर बहुत सारी विविधताएं होती है। जैसे कि दैनिक जीवन में उपयोगी वस्तुओं के नाम, कुछ वस्तुओं के नाम लिखे हैं और आगे की सारणी में हमें आगे की बहुत सारी चीज़ों के नाम लिखने हैं। जैसे कि रोटी, फल, लकड़ी की मेज और ऊन, ऐसा लिखा है। इसमें आगे हम लिख सकते हैं सब्जी, दवाइयाँ, दूध, घी, कुर्सी, टेबल, दरवाज़ा, अंडा, शहद, अनाज, दलहन, ये सारे नाम यहाँ पे आपको लिखने हैं। फिर दूसरे दो खाने हैं उसमें किसके पास से यह वस्तु ये प्राप्त होती है, यानी कि मिलती है, वो उनका नाम लिखना है। जैसे पहला है रोटी, वो कहाँ से हमें मिलेगी? वनस्पति में से, यानी कि रोटी के सामने हमें यहाँ वनस्पति में ठीक करना है। फल हमें कहाँ से मिलेंगे? वनस्पति में। लकड़ी की मेज वनस्पति से, लेकिन ऊन कहाँ से मिलेगा? आ, वो हमें मिलेगा प्राणियों में से। फिर अगर हमने आगे यहाँ पे लिखा है सब्जी, तो सब्जी हमें कहाँ से मिलेगी? वनस्पति में से। दवाई, दवाई भी हमारी कितनी सारी औषधियाँ वनस्पति में से मिलती हैं। उसके बाद आगे हम लिख सकते हैं दूध, दूध हमें कहाँ से मिलेगा? तो के प्राणियों में से। फिर घी, घी भी हमें दूध में से मिलेगा, यानी कि वो प्राणियों में से। फिर कुर्सी, टेबल, वो सब हमें कहाँ से मिलेंगे? वनस्पतियों में से। अंडा हमें कहाँ से मिलेगा? प्राणियों में से। फिर मैंने लिखवाया था शहद, तो शहद भी हमें कहाँ से मिलेगा? प्राणियों में से। अनाज, वो अनाज हमें कहाँ से मिलेगा? वनस्पति में। ऐसे हमें सारणी तैयार करनी है, यानी कि यहाँ पे आपको कुछ नाम लिख देने हैं और वो चीज़ें हमें किसमें से प्राप्त होती है उनके नाम यहाँ पे आपको, यानी कि उसके वनस्पति में से तो मिलती है तो वनस्पति के सामने सही करना है, अगर प्राणियों में से मिलती है तो प्राणी के सामने सही का निशान करना है। चलिए अब आगे देखते हैं वृक्षों की उपयोगिता। हमारे जीवन में वृक्ष की क्या क्या उपयोगिता है और प्राणी की उपयोगिता, उन दोनों के बारे में लिखना है। यानी कि हम वृक्षों की उपयोगिता तो बहुत पहले से जानते हैं कि हमारे जीवन में वृक्ष क्या क्या उपयोग करते हैं और पशु पक्षी यानी कि प्राणियों भी किस प्रकार से हमारे लिए उपयोगी हैं। देखिए, दो मित्र थे, उन्होंने विद्यालय में नीम का पौधा लगाना निश्चित किया। पौधे की रोपाई की। एक दिन उन्हें उन्होंने देखा कि एक बकरी इस पौधे को खाने जा रही थी। दोनों मित्रों ने तत्काल उस पौधे के चार ओर घेरा बना दिया।
इस पौधे की रक्षा की ऐसा कहा गया जाएगा कि पौधे को तैयार करने के लिए खाद, पानी और गुड़ाई का करना पौधों, पौधे को संवर्धन करना कहा जाता है। पौधे की यानी कि वनस्पतियों का हम रक्षण कैसे कर सकते हैं? तो अगर हमने कोई पौधा लगाया तो पहले तो उसके चारों ओर हमें तत्काल हम घेरा बना देना चाहिए। क्यों? क्योंकि उसको कोई प्राणी उसको खा के नुकसान ना पहुंचा दे। फिर उसको समय समय पर उसको खाद, पानी और गुड़ाई भी करनी चाहिए तो उसका संवर्धन हो पाएगा। हाथी बोलो, अब ये समझ में आ गया होगा कि संरक्षण और संवर्धन किसे कहते हैं। संरक्षण किसको कहा जाएगा? अगर उस पौधे के आसपास जो हमने घेरा बनाया उसको हम संरक्षण कर सकते। संवर्धन किसे कहेंगे? कि उसको समय समय पर खाद देना, पानी देना, उसके आसपास जो बिन जरूरी कचरा हो गया उसको निकालना यानी कि उड़ाई करना, ये सब कुछ उसका संवर्धन करना कहा जाएगा। हाँ हाथी दादा, अब ठीक तरह से समझ में आ गया। हाथी, तो अब कहो हमारे संरक्षण और संवर्धन के लिए क्या करोगे? यानी कि अगर प्राणियों का संरक्षण और संवर्धन करना है तो हमें क्या करना चाहिए उसके बारे में पूछा गया है। तो हमें क्या करना चाहिए अगर आ, ऐसे जीवों के लिए? तो हमें अगर प्राणियों की रक्षा करनी है तो प्राणियों को मारना नहीं चाहिए, उनको कोई मारता है तो उनको रोकना चाहिए। और प्राणियों के लिए अब अभ्यारण्य, चिड़ियाघर ऐसे सब कुछ भी बनाया गया है जिसमें हम प्राणियों को मार नहीं सकते। बोलो, बोलिए दादा क्या करना चाहिए? हाथी अपने मित्रों के साथ चर्चा करके स्वयं ही नोट करना। बोलो हाँ आएंगे दा आएंगे हाथी दादा। यानी कि हमें क्या क्या करना चाहिए वो हमें खुद सोच के लिखना है। तो पहला सवाल है कि हमें क्या क्या करना है, यानी कि हम क्या करेंगे, जो भी हमारे आसपास जो भी प्राणी है या उनकी रक्षा के लिए हम क्या करेंगे वो हमें यहाँ पे लिखना है। तो क्या करेंगे हम, हमारे आसपास जो भी प्राणी है या वो है उनका नुकसान नहीं पहुंचाएंगे, उनकी रक्षा करेंगे। अब आगे है, आपने विद्यालय में कौन कौन से पौधे लगाए हैं? हमारे विद्यालय में कौन कौन से पौधे लगा सकते हैं हम? तो बारहमासी है, तुलसी, अजवाइन, पुदीना वगैरह ऐसे पौधे हमने हमारे विद्यालय में लगाए हुए हैं। इन पौधों को लगाने के लिए क्या करना पड़ेगा? तो इन पौधे को लगाने के लिए हमें गमला लेना पड़ेगा, उसमें ज, उसमें मिट्टी डाल के उसको बोना पड़ेगा बीज को, फिर उसको समय समय पर पानी देना पड़ेगा, खाद देनी पड़ेगी, ये हमें करना पड़ेगा। चिड़ियाघर में कौन कौन से प्राणी होते हैं? आप सब कभी ना कभी चिड़ियाघर जरूर गए होंगे, तो आपने वहाँ पे कौन कौन से प्राणी देखे हैं या पक्षी देखे हैं, प्राणी और पक्षी, उनके नाम आपको लिखने हैं कि हमने आपने जो जो चिड़ियाघर में देखा वो आपको यहाँ पे लिखना है। अब तीन नए सवाल, नए शब्द सुनने के लिए आ रहे हैं, चर्चा करके जो लिखे, अभ्यारण्य, चिड़ियाघर और पौध संवर्धन केंद्र, इन तीनों का अर्थ क्या होता है वो मैं आपको बता दूंगी।
अभ्यारण्य यानी कि ऐसी जगह जहाँ पे जो भी प्राणी या पक्षी के लिए वो जगह बनाई गई हो, वहाँ पे वो प्राणी और पक्षी मुक्त रूप से घूम फिर सकेंगे, हम उनका शिकार नहीं कर सकते और उनके जीवन में दखल अंदाजी भी नहीं कर सकते। यानी कि जिस जगह पर किसी भी प्राणी पक्षियों को मुक्त रूप से रहने के सकते, रह सकते हो, उनका कोई शिकार न कर सके और ऐसे परिविहार जगह को यानी कि ऐसी जगह को हम प्राणियों या पक्षियों का अभ्यारण्य कह सकते हैं। फिर है हमारे देश में ऐसे बहुत सारे अभ्यारण्य हैं, जैसे कि गिर का अभ्यारण्य जो सिंहों के लिए बनाया गया है, जहाँ पे सिंह का शिकार करना गैर कानूनी है। तो ऐसी जगह अभ्यारण्य यानी कि जहाँ पे जिस प्राणी या पक्षी के लिए अभ्यारण्य बनाया गया हो वहाँ पे वो प्राणी और पक्षी को मारना निषेध हो और वहाँ पे उनको परेशान करना भी निषेध हो, वहाँ पे वो मुक्त रूप से अपनी जगह में घूम फिर सके, ऐसी जगह। फिर दूसरा है चिड़ियाघर। चिड़ियाघर का ये अर्थ तो आपको सबको पता है। चिड़ियाघर यानी कि एक ही जगह पे अलग अलग प्रकार के प्राणी और पक्षी होते हैं, जिसको एक पिंजरे के अंदर यानी कि अनुकूल वातावरण के हिसाब से, उनके वातावरण के हिसाब से वहाँ पे बनाया जाता है और उनको वहाँ पे रखा जाता है। और जहाँ पे उनको समय समय पे खाना और पानी दिया जाता हो, जहाँ पे हम देखने भी जाते हैं प्राणी तो, लेकिन वहाँ पे भी प्राणी और पक्षियों को मारना या उनको परेशान करना निषेध ही होता है। हम सिर्फ उनको देखने जा सकते हैं। तो इसको कहा जाता है चिड़ियाघर। यानी कि हम चिड़ियाघर का अर्थ में ऐसा बता जहाँ पर प्राणी और पक्षी को पिंजरे में कैद करके रखा जाता हो और लोग उन्हें देखने आते हो, जहाँ सभी प्राणियों के बारे में जानकारी भी दी जाती हो। जहाँ आपने चिड़ियाघर में अगर गए हो तो वहाँ पे आपने देखा होगा, वहाँ पे जो भी प्राणी या पक्षी उस पिंजरे के अंदर होगा, वहाँ पे उसका नाम, उसकी पूरी उसके बारे में जानकारी भी वहाँ पे लिखी हुई होगी और उनका वहाँ पे रक्षण भी किया जाता है, यानी कि उनका संरक्षण भी वहाँ पे होता ही है। फिर तीसरा शब्द है पौध संवर्धन। यानी पौध संवर्धन यानी कि ऐसी जगह जहाँ पे अलग अलग प्रकार के जो भी पेड़ पौधे होते हैं उनको लगाया जाता है, उनका संवर्धन किया जाता है, उनको बड़ा किया जाता है, यानी कि उनको भी संरक्षण के अर्थ में उनका बड़ा होना यानी कि संरक्षण से उसको बड़ा किया जाता हो। यानी कि पौध संवर्धन केंद्र का अर्थ ये होता है कि ऐसी जगह जहाँ पर अलग अलग प्रकार के पौधों को उगाया जाता हो और उनका संवर्धन भी किया जाता है, जिसे हमें अलग अलग प्रकार की वनस्पतियों का उपयोग कर सके, हम अलग अलग प्रकार की वनस्पतियाँ बना सकें। आइए मित्रों, अपने शिक्षक की सहायता से पपेट यानी कठपुतली तैयार करके पपेट शो कीजिए। यानी कि यहाँ पे पपेट शो करने के लिए कहा गया और अपने मनपसंद वनस्पतियों के पत्ते यहाँ पे छपाई करने हैं या फिर उसको चिपका देना है।
इसी के साथ हमारा पांचवा चैप्टर भोलू की अजायब दुनिया यहाँ पे समाप्त होता है। इस चैप्टर में हमने किस किस बात क्या क्या जानकारी ली है वो इस चैप्टर में हमने ये जानकारी ली कि हमारे आसपास जो प्राणी है या पक्षी है वो चार प्रकार के जीवों में परिवर्तन हो जाते हैं। एक होता है जलचर प्राणी, दूसरा होता है भूचर प्राणी, तीसरा है उभयजीवी और चौथा है नभचर। ये चार प्रकार के प्राणी और पक्षी हमारे आसपास रहते हैं। उसी के साथ हमने दूसरा ये जाना कि अभ्यारण्य का अर्थ पौध संवर्धन केंद्र किसे कहते हैं और चिड़ियाघर किसे कहते हैं, यानी कि उसका अर्थ समझा कि उसमें क्या क्या अलग अलग है, यानी कि उन तीनों में क्या तफावत है। उसके साथ साथ हमने इस पूरे चैप्टर में हमें वृक्षों की उपयोगिता और प्राणियों की उपयोगिता के बारे में भी जाना, यानी कि हमारे जीवन में प्राणियों की क्या क्या उपयोगिता है और वनस्पति वनस्पति हमें क्या देती है, अनाज देती है, जिससे हमारे खाना पीना हमारा होता है, हमारे शुद्ध ऑक्सीजन देता है। वृक्ष पहले के ज़माने में हम लकड़ी से खाना बनाते यानी कि लकड़ी को काट कर उसको जला कर ही बनाते हैं, यानी कि वो हमें बर्तन के रूप में भी यूज़ होता है। ऐसा फर्नीचर में हमें अगर फर्नीचर बनाए तो वो भी वृक्षों से ही बनता है। तो ये सारी हमारी वृक्षों की उपयोगिता हो गई। उसके साथ साथ प्राणी हमें कैसे उपयोगी है, तो प्राणियों में से ही हमें गाय भैंस में से दूध मिलता है। गधा, घोड़ा, ऊँट जैसे प्राणियों हमें कोई भी चीज़ भारी चीज़ यहाँ से वहाँ ले जानी है, यानी कि माल परिवहन करने में उपयोगी होते हैं। फिर है हम कह सकते हैं कि जो हमारा गाय ऐसे गाय भैंस वो उसमें बकरी ऐसे में से हमें दूध मिल सकता है और दूध से दही, फिर छाछ, घी, ये सब कुछ बनता है। मछली जैसे जीव है जिसमें से हमें मछली का तेल वो हमारे कितनी सारी दवाइयों में यूज़ होता है। मुर्गी जिसमें से हमें अंडा मिलता है और हम अंडा हमारे सेहत के लिए ज़रूरी। ऐसे प्राणियों भी हमारे जीवन के लिए बहुत सारे ज़रूरी है। तो इस पूरे चैप्टर में हम इसके बारे में चर्चा की है। इसी के साथ हमारा पांचवा चैप्टर यहाँ पे समाप्त होता है। Thank you.